हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ICC ACADEMY SUMMER T20 CUP की सेकंड सेमीफाइनल मैच की, जो कि मैच होगा यहाँ पर फ्यूचर मैट्रेस वर्सेस आईजीएम यानी कि इंटर ग्लोब मेरिन के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार तो कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से मिल जाएंगे आईसीसी क्वालिफायर ए के वीडियोस मिल जाएंगे, साथ ही में यहाँ से ECC international T twenty T ten शुरू हुआ है उसके मैचेस के रेगुलर वीडियोस मिलते रहेंगे, ऐसे के सी ए टी ट्वेंटी के वीडियोस मिलते रहेंगे। तो सारे ही सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की तो ये मैच रात को नौ बजकर तीस मिनट पर टॉलरेंस ओवल्स अबू धाबी दुबई में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो ऐसे बैटिंग के लिए अच्छी पिच है, अच्छे खासे रन बनते हैं, ऐसे एक सौ अस्सी, नब्बे, दो सौ तक भी बन, बन जाएंगे स्कोर। और वैसे भी दोनों ही जो टीम है, दोनों ही टीम इस टूर्नामेंट की सबसे मजबूत टीम है। वैसे इन दोनों को फाइनल में आना चाहिए था, लेकिन सेमीफाइनल में टकराव हो गया, वरना ये दोनों ही रेगुलर बेसिस पर फाइनल में ही होती है। तो ये एक बड़ा स्कोर आज देखने को मिल सकता है। पिछली बीस मैचेस की बात करूँ तो इसमें से ग्यारह बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है, तो ग्यारह चेजिंग करने वाली टीम को थोड़ा सा एडवांटेज है। तो I think toss जीतकर टीम पहले चेज करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं ऐसी टीम फ्यूचर मैट्रेस, जो कि चार में से तीन जीती, एक मैच हारी ओपनिंग में। रोहन मुस्तफ़ा के साथ यहाँ से वसीम मोहम्मद आएंगे, जो कि दोनों ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और Rohan Mustafa as a captain और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट पिक रहेगी। इनके बारे में मैंने कई बार बताया हुआ है कि रेगुलर बेसिस पर बहुत ही लंबे समय तक यूएई के कैप्टन रह चुके हैं, काफ़ी अनुभवी प्लेयर है और ऐसी बड़ी मैचेस के अंदर इनको छोड़ना हमारे लिए बहुत ही रिस्की होगा। एज अ प्लेयर के साथ यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। वसीम मोहम्मद को एज अ डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो, प्लेयर ज़बरदस्त है, ऐसे ओपनिंग रेगुलर बेसिस पर वसीम मोहम्मद के साथ तो ओपनिंग ही करता है। और वसीम मोहम्मद कैप्टनशिप करवाएंगे तो ऐसे वसीम सॉरी रोहन मुस्तफ़ा अगर कैप्टनशिप करवाएंगे तो ऐसे वसीम मोहम्मद इनकी टीम में हो गई होगी और साथ में ऐसे इनसे ओवर भी करवा सकते हैं। अगली मैच के अंदर ये एक दो ओवर्स करते हुए भी नजर आ सकते हैं, तो एज अ कैप्टन के एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन इनको भी कर सकते हो। आर्यन लाकरा ने अभी तक तीन मैच खेला है, जहां पर दो मैच के अंदर ओवर्स करवाई, दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकाली। इसके बावजूद जैसे सेकंड मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं करवाई थी। I think अगली मैच के अंदर भी कुछ इसी तरह से हो सकता है, आर्यन लाकरा से ओवर ना करवाई जाए और यहाँ से वसीम मोहम्मद से एक से दो ओवर्स करवाई जा सकती है। देखो मेरा प्रेडिक्शन है, मैं कोई ऐसे भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ऐसा कुछ हो सकता है। बाकी आर्यन लाकरा वैसे तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इससे पहले वाली मैच के अंदर उन्होंने कैप्टनशिप करवाई थी तो मैंने वहाँ पर कैप्टन मेंशन किया हुआ था। बाकी आलिशान शरफू ज़बरदस्त प्लेयर है, पहली मैच के अंदर सिक्सटी वन रन की पारी खेली, इसके बाद उन्नीस बीस हो गई उनकी पारी, यानी कि उन्नीस और बीस रन किए, लेकिन प्लेयर ज़बरदस्त ऐसे ओवर्स वगैरह भी करवा सकते हैं कभी कभी लेकिन बैटिंग की बात करो तो बैटिंग से काफ़ी लंबे छक्के मारते हैं, बहुत ही कम बॉल के अंदर बड़े स्कोर इनकी तरफ से होते हैं, तो ऐसे इनको डिफरेंस में ट्राई करना है। अमजद गुल की बात करें तो बैटिंग थोड़े से नीचे करवा रहे हैं, बाकी बैटिंग ज़बरदस्त करते हैं। पहली दोनों मैच के अंदर तो ठीक ठाक है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर बत्तीस रन जरूर किए, लेकिन इसके बावजूद अभी उनको लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। तो अगर बैटिंग सेक्शन से अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो हम लोग ऐसे अमजद गुल को ट्राई कर सकते हैं, बाकी स्मॉल लीग में लेके जाना रिस्की रहेगा। Mohammad Usman very important pick, ये बंदा भी कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है, क्योंकि रिसेंटली पिछली दोनों मैच के अंदर ओवर्स करवाई, बाकी बैटिंग से तो वो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर ही रहे, forty six forty six forty two पिछली तीन मैच के अंदर फोर्टी फोर्टी प्लस का स्कोर किया, एक ही मैच को छोड़ दे तो बाकी फोर्टी प्लस का स्कोर है, साथ में पिछले दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट्स भी निकाले, तो एज ए प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए मोहम्मद उस्मान भी आपके लिए बेहतर पिक रहेंगे। सैयद हैदर शाह की बात करो तो बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रह रहा है, बाकी प्लेयर्स तो ज़बरदस्त है, फॉर्म में भी ज़बरदस्त है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रह रहा है, तो वहीं पर दिक्कत आ रही है। तो डिफरेंशियल में ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो, वैसे ज़रूरत नहीं है ड्रॉप करने की, क्योंकि ये दिखेंगे आपको बैटिंग सेक्शन से, और बैटिंग सेक्शन से इनसे अच्छी शायद ही आपको कोई चॉइस मिल सकती है। तो I think Syed Haider Shah को हमें लेके जाना चाहिएगा। उमेर अली पिछले दो मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई, पहले मैच के अंदर चार ओवर्स करवाई, तो अभी के लिए लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा, लेकिन याद रही ये सेमीफाइनल मैच है और ये स्ट्राइकर बॉलर से कभी भी इनसे चार ओवर्स करवाई जा सकती है, और अगर चार ओवर्स करवाई तो यहाँ से दो से तीन विकेट भी निकाल सकता है। तो ऐसे इनको डिफरेंस में ट्राई करोगे उमेर अली को। हैदर अली पिछली तीनों ही मैच के अंदर ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, तो इनको एज अ प्लेयर लेके जाना है हमको। बाकी मोहम्मद अजहर, देखो मोहम्मद अजहर पिछले दो मैच के अंदर विकेटलेस रहे, लेकिन इसके बावजूद बता दूं बड़ी मैच का बड़ा प्लेयर है। यहाँ से सेमीफाइनल जैसे की मैच में ये भाई साहब काफ़ी अनुभवी प्लेयर है। आपको बता दूं कि इससे पहले वाले पहले जब वो खेलता था तो इस फ्यूचर मैट्रेस की तरफ से I think शायद टीवीएस की तरफ से उसी की तरफ से खेलता था, जहाँ पर वो कैप्टनशिप करवाता था टीम की। तो ज़बरदस्त प्लेयर है, इनके ऊपर आपको पूरा भरोसा करना है। इवन मेरी स्मॉल लीग की टीम के अंदर यहाँ से मोहम्मद अजहर रहने वाला है। बाकी रजा आकिबुल्ला खान को थोड़ा सा डिफरेंशियल में ट्राई करोगे, रिस्की टीम बना रहे हो तभी। स्टार्टिंग में ऐसे रजा आकिबुल्ला खान के साथ रोहन मुस्तफ़ा और डेथ ओवर्स में ऐसे अमजद गुल के साथ यहाँ से मोहन मोहम्मद मोहन मुस्तफ़ा <laughs> मोहम्मद उस्मान डेथ ओवर्स में गेंदबाजी के लिए आए थे, लेकिन मुझे लगता नहीं कि आज मोहम्मद उस्मान गेंदबाजी करवा सकते हैं, लेकिन फिर भी इनको लेके जाना पड़ेगा। बेंच की बात करें तो बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवाई दिए जाएंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए बात करते हैं हम लोग यहाँ से टीम आईजीएम की। तो आईजीएम भी चार मैच खेली, जहाँ पर तीन जीती एक हारी है। ओपनिंग में लास्ट मैच के अंदर आसिफ खान आए, किनके साथ यहाँ से आए इनके साथ यहाँ से हमीदुल्ला खान। हमीदुल्ला खान की बात करो तो ज़बरदस्त प्लेयर है, ज़बरदस्त फॉर्म में, एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए बढ़िया पिक है। बाकी आसिफ खान को भी आप लोग यहाँ से रिस्क लेते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन करते हुए जा सकते हो। लास्ट मैच के अंदर भले ही वो चार रन पे आउट हो गया, लेकिन बड़ा मैच है, बड़ा प्लेयर है और इनसे उम्मीद कर सकते हो हम लोग बड़े परफॉर्मेंस की, तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा रिस्की खेलो तभी। बाकी Hamidullah Khan as a player important रहेंगे। Yasir Kaleem wicket keeping section से सीधी पिक रहने वाले, तो इनके बारे में ज़्यादा कुछ बात नहीं करेंगे। बात करें जीजू जनार्दन, जीजू जनार्दन भी पहली दो मैच के अंदर विकेट निकालने के बाद लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे, लेकिन फिर भी एज अ प्लेयर तो इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन ये बंदा भी आपके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है। जीजू जनार्दन, इनको जरूर ट्राई करना है। मयंक चौधरी को अभी I think लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बैटिंग सेक्शन से ऑलरेडी हमारे पास बहुत अच्छी चॉइस मिलने वाली है हमको। और देख लेते हैं, अगर रिस्की खेलना हो तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं। बाकी फैयाज़ अहमद ओके ओके रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। लुकमान हजरत को जरूर ट्राई करेगा, क्योंकि ये भाई साहब भी यहाँ से बड़ा नाम है, यूएई की तरफ से काफ़ी लंबे समय तक खेले हुए प्लेयर है, तो इनको ट्राई कर सकते हो। ऐसे शाहनवाज खान, देखो इनके बारे में मैंने पहले ही बताया था कि कभी भी इनकी तरफ से बड़ा परफॉर्मेंस आ सकता है। लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकाली, एक बार फिर से बड़े परफॉर्मेंस की उम्मीद रहेगी, आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहाँ से आसिफ मुमताज़, ये भाई साहब को बिल्कुल ड्रॉप मत करना, बिल्कुल ड्रॉप करने की गलती मत करना, क्योंकि बड़ी मैच है और हमेशा ये सेमीफाइनल और फाइनल मैच के अंदर हमेशा इनकी तरफ से बड़ा परफॉर्मेंस रहता है। तीन से चार विकेट निकाल लेता है सेमीफाइनल के अंदर। हालांकि इनसे एक दो विकेट की तो उम्मीद जरूर रहेंगी, तो ऐसे आसिफ मुमताज़ को मैं जरूर ट्राई करूंगा, इनको जरूर लेके जाऊंगा। बाकी बेरवाल इस टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छे फॉर्म में, लेकिन आप देख सकते हो पहली मैच के अंदर विकेटलेस, फिर विकेट, फिर विकेटलेस, फिर विकेट, तो यानी कि अगली मैच के अंदर विकेटलेस भी रह सकते हैं। रिस्की है इनको छोड़ छोड़ के जाना, तो रिस्की तौर पर ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के अंदर आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। बाकी डिफरेंशियल वे में कुछ हटके करना चाहो तो ऐसे मोहम्मद तैमूर, देखो तीन प्लेयर है जिनको आपको हटके लेना है, यानी कि एक मोहम्मद तैमूर, मोहम्मद अजहर और यहाँ से आसिफ मुमताज, ये तीनों प्लेयर है जिनको आपको हटके लेना है, क्योंकि ये बंदे जो है यहाँ से बड़ी मैचों में चलते वाले प्लेयर है। स्टार्टिंग में ऐसे हजरत लुकमान के साथ जीजू जनार्दन और डेथ ओवर्स में ऐसे लुकमान के साथ हैरी परवाल डेथ ओवर्स में आए। बेंच की बात करो तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पर मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह वहीं पर मिल जाएगी। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग कैसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में ऐसे यासिर कलीम को लेके जा रहा हूँ, आप लोग चाहे तो यहाँ से एस शाह को ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में ऐसे हमीदुल्ला खान, इनके साथ यहाँ से डब्ल्यू मोहम्मद वसीम मोहम्मद रहेंगे और इनके साथ यहाँ से आसिफ खान रहेंगे। यहाँ पर भी ऑप्शन है आलिशान शरफू, जो कि ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। ऐसे अमजद गुल कभी भी ऐसे तहस महस कर, कर सकते हैं सामने वाली टीम को। ये दोनों प्लेयर को आप लोग डिफरेंस में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं, लेकिन मेरी टीम के अंदर रिस्की प्लेयर ही रहेंगे आज के मैच के लिए। ऑलराउंडर सेक्शन में भी बहुत बड़ा रिस्क लिया मैंने ऐसे जीजू जनार्दन को ड्रॉप करने के लिए। आप लोग चाहे तो ऐसे आर्यन लाकरा को कर सकते हो और बिल्कुल सेफ जाना चाहो तो ऐसे आसिफ मुमताज़ को आप लोग ड्रॉप कर सकते हो और इनकी जगह पर ऐसे जीजू जनार्दन को ले सकते हो। लेकिन मैं आखिरी वक्त पर शायद यहाँ से आर्यन लाकरा की जगह पर जीजू जनार्दन को ट्राई कर सकता हूँ। बाकी आसिफ मुमताज़ मेरी टीम के अंदर डेफिनेटली रहेंगे, क्योंकि वो बड़ी मैच के बड़े प्लेयर है, मैंने आपको पहले बताया। और बॉलिंग सेक्शन में से भी है यहाँ से हैरी भरवाल और यहाँ से मोहम्मद अजहर को ले रहा हूँ। तो मैंने तीनों प्लेयर बताए और तीनों को मैंने लिया है, आसिफ मुमताज़ को लिया है और इसके साथ मैंने यहाँ से एस खान को लिया है, शाहनवाज खान को। तो ये ये भी हमारी टीम के अंदर रहने वाले। बाकी यहाँ से उमेर अली को डिफरेंशियल में ट्राई करना है, लुकमान को ट्राई करना है। अभी के लिए टीम की बात करो तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन रहेंगे यहाँ से उस्मान खान और वाइस कैप्टन यहाँ से रोहन मुस्तफ़ा रहेंगे। ऑप्शंस की बात करो तो ऑप्शंस यहाँ से वसीम मोहम्मद, आसिफ खान, दोनों में से किसी को आप कर सकते हो। और बाकी एक हमीद खान भी अच्छी चॉइस है, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी के लिए टीम इसी तरह से रहेगी। याद रहेगी डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।